हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे। Welcome back to our YouTube channel. मैं Pooja Dhillon. हम बात कर रहे हैं CRSU यूनिवर्सिटी के BEd second year third paper के बारे में, जो कि है आपका Creating An Inclusive स्कूल यानी समावेशी विद्यालय का सब्जेक्ट। इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ साथ यूनिट में जो टॉपिक्स हैं वो भी हम आपको बताएंगे कि कौन सा करना है और कौन सा स्किप करना है। चैनल पे आज नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि हर एक अपडेट आप लोगों तक पहुंच जाए। सेकेंड ईयर के नोट्स हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, उसके लिए आप हमें डीएम कर सकते हैं व्हाट्सएप के ऊपर, जो कि नंबर आपको अबाउट में दिए गए हैं और यहाँ भी मैं आपको नंबर शो कर दूंगी। फर्स्ट यूनिट की बात करते हैं। फर्स्ट यूनिट में अंडरस्टैंडिंग डाइवर्सिटी के अंदर आपको विजुअल, हेयरिंग और मेंटल ये तीनों डिसेबिलिटीज़ याद करनी है। इनको कैसे आप ठीक कर सकते हैं ये आप याद करेंगे या आप कैसे उनको पढ़ा पाएंगे। इसके बाद जो आप सेकंड नंबर पे इसमें क्वेश्चन करेंगे वो आप करेंगे इंडिविजुअल एजुकेशन। ठीक है, इंडिविजुअल एजुकेशन के अंदर आपसे कॉन्सेप्ट, मीनिंग, नीड्स और सेग्रीगेशन टू इंक्लूजन आपसे पूछ लिया जाता है। प्रिंसिपल आपके इसमें पूछे जाते हैं, तो आपको ये तीन टॉपिक करने हैं जिसके अंदर ये वाले तीन टॉपिक आप करेंगे, बाकी आप स्किप कर देंगे। यूनिट सेकंड की बात करें तो यूनिट सेकंड के अंदर जो एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा वो यहाँ से मिलेगा, जो है सलमान का statement and framework of action 1994 और यूएन का। मीन्स ये दोनों मिक्स करके क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है और कई बार आपसे ये दोनों अलग-अलग पूछे जाते हैं। मीन्स इन दोनों में से एक देखने को भी मिल सकता है और ये दोनों एक में भी आपको देखने को मिल सकते हैं। सेकेंड यूनिट यहीं ख़त्म नहीं होती है। सेकेंड यूनिट के दो पार्ट और हैं। एक क्वेश्चन पूरा का पूरा यहाँ से आता है और एक ऊपर वाले में से आता है, जो मैंने अभी बताया आपको। अब जो सेकंड क्वेश्चन इसके अंदर बनेगा वो आपका कौन-कौन सा बनेगा वो आप देख लीजिए। तो सेकंड क्वेश्चन आपका जो बनेगा वो बनता है आपका शॉर्ट नोट्स पूछ लिए जाते हैं एनजीओ के ऊपर, आरसीएस के ऊपर, डीडीआरसीएस के ऊपर और आरसीआई के ऊपर। आप आरसीआई एक बार पढ़ लिया आपने तो आरसीआई यहाँ भी कवर हो रहा है और यहाँ भी कवर हो रहा है। ठीक है, उसके बाद आपको पीडब्ल्यूडी इसमें पढ़ना है, छोटे क्वेश्चन में भी आता है, एजुकेशन नेशनल पॉलिसी भी पढ़ना है। तो इसीलिए मैं एडवाइस करूंगी जो मैंने आपको यहाँ पर बताया ये दोनों करने के लिए, तो ये दोनों बिल्कुल भी आप स्किप नहीं करेंगे, आपका पेपर अच्छे से हो जाएगा। ठीक है, तो ये मैंने बता दिया सेकंड यूनिट का आपको क्या-क्या करना है। अब बात करेंगे हम थर्ड यूनिट की। तो थर्ड यूनिट बहुत छोटी यूनिट है जिसके अंदर आपका जो छोटा क्वेश्चन है यानी 4 नंबर का क्वेश्चन है वो ये है school awareness and readiness for the addressing learning disabilities. ये आपका 8 में भी पूछ लिया जाता है और आपका 4 में भी पूछ लिया जाता है। 8 में पूछा जाएगा तो इसमें से आपका सेकंड वाले में से एक चीज़ दी होगी जो इंफ्रास्ट्रक्चर एंड असेंबलिंग जो है ये दी जाती है आपकी ज़्यादातर, ये दोनों ही ज़्यादातर पूछी जाती हैं और अवेयरनेस और रीडिंगनेस पूछी जाती है। और एक क्वेश्चन आपका आएगा यहाँ से, यानी एक क्वेश्चन यहाँ से और एक क्वेश्चन यहाँ से, ऐसे आता है आपका इस यूनिट के अंदर पूरा। तो आपको इसके अंदर सोलह नंबर के अंदर करना है special needs in terms of learning experience in the contents of disability and their learning style. और दूसरा आपको यहाँ से करना है, तो आप स्पेशल वाला और ये अवेयरनेस वाला कर लीजिएगा, ये आपके लिए काफ़ी रहेगा। यूनिट फोर की बात करें तो यूनिट फोर में आपके दो क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन आपका बनता है वो यहाँ से बनता है और सेकंड क्वेश्चन जो बनता है आपका वो इस पोर्शन में से बनता है, ठीक है। तो अब इसमें क्वेश्चन क्या बनेगा, कई बार आपसे पूरी ही ये चीज़ पूछ ली जाती है कि Pedagogy स्टेट स्ट्रेटेजी जो है वो बताइए और कोई भी एक एक्सप्लेन कीजिए, और एक्सप्लेन करने के लिए नहीं बोला गया तो पीयर ट्यूटोरियल पूछा जाता है इसके अंदर, कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग स्टाइल आपसे पूछा जाता है, बडिंग सिस्टम इसके अंदर पूछा जाता है। सेकंड वाले में बात करें तो सेकंड वाले में जो पूछा जाता है वो पूछा जाता है आपका कि पेरेंट टीचर जो है उसका स्कूल और आपका जो घर है उस पर क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है। पेरेंट्स और टीचर का पूछा जाता है ज़्यादातर इसके अंदर आपसे, तो ये आपको करना है। और स्पेशल एजुकेटर का पूछा जाता है, दो चीज़ पूछी जाती है, स्पेशल एजुकेटर का और पेरेंट्स और टीचर के बारे में पूछा जाता है। तो यही क्वेश्चन बनते हैं और यही टॉपिक आप लोगों के इम्पोर्टेंट भी हैं इस पूरे में। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। ये आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जिसमें से मैंने यहाँ पर आपको शॉर्ट क्वेश्चन अलग करके दे रखे हैं, जिसके अंदर meaning of diversity, programme of action 1992, meaning of school reading is, ये मिसप्रिंट हो गया है, कोऑर्डिनेशन, कोऑपरेटिव लर्निंग इसके अंदर आता है, लर्निंग डिसेबिलिटी आ गया आपका, main features of R T E act, ये मैंने Hindi में लिख दिया, 2000 समथिंग था कुछ ये, reference to children and disability, school readiness for inclusive education, use of ICT in inclusive setup, need of inclusive education, provisions for PWD students in POA 1992, learning style for visual disable and role of counsellor. ये छोटे क्वेश्चन इनमें से आपके इनसे बाहर कुछ भी नहीं आएगा छोटा क्वेश्चन। बात करें हम यूनिट वन की तो मैंने चार क्वेश्चन यहाँ पर दिए हैं। अब ये मैंने आपको बताया कि इसके अंदर से आपका जो चार क्वेश्चन है इसमें से दो तो आपके जो मैंने आपको बताया कि मेंटल, हियरिंग और विजुअल है वही है दोनों। दूसरा आपका जो क्वेश्चन, ये दो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहे हैं, ये दोनों ही इंक्लूसिव एजुकेशन के हैं और इन दोनों में से कोई ना कोई आपको देखने को मिलेगा और एक भी मिलता है तो आप सेम ही आंसर लिखेंगे उसका। नेक्स्ट है आपका यूनिट सेकंड। यूनिट सेकंड में आपका सलमान का स्टेटमेंट और यूएन वाला मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आपका करना ही करना है। ये पहला क्वेश्चन बिल्कुल स्किप नहीं करना, पूरा का पूरा याद करना है। उसके बाद आपसे N G O, R C I, C R C S की डेफिनेशंस पूछ ली जाती हैं, तो आठ आठ नंबर में इनको लिखना होता है, दो ही आएंगी, तीन नहीं आएंगी। फिर आपका जो क्वेश्चन बनता है वो national policy for person with disability है आपका, ये दो हज़ार छः है ये, तो ये आपको याद करना है। उसके बाद आपका जो इसमें क्या बोलते हैं पी डब्ल्यू डी जो है वो भी आपको याद करना है, आठ नंबर में पूछ लिया जाता है। मीन्स ये दोनों आपको आठ आठ में देखने को मिल सकते हैं। तो इसके अंदर सलमान का कर लो, यूएन कर लो, that's it, और करने की जरूरत ही नहीं है। यूनिट थ्री की बात करें तो यूनिट थ्री में आपको अवेयरनेस और रीडिंगनेस याद करनी है और ये याद होनी चाहिए। Inclusive school in term of infrastructure and accessibility, ये आपको याद होनी चाहिए। उसके बाद आपका जो मीनिंग एंड कैरेक्टरिस्टिक है इंक्लूसिव स्कूल का वो आपको पता होना चाहिए प्रेजेंट टाइम के अंदर। ये तीनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं इस यूनिट के अंदर। यूनिट फोर की बात करें तो मैंने यहाँ चार क्वेश्चन।